नमस्कार आप देख रहे हैं विशेश आपके साथ मैं हूँ चित्रा त्रिपाथी पहले उत्तर भारत में बाड़ ने कहर मुचाया अब दक्षर में उसका उत्पात लोगों के सिर मौत बन कर नाच रहा है लेकिन बाड़ और सैलाप के रूप में आए यंदूतों से मुकाबला कर रहे हैं वो जल दूत जो अपनी जान पर खेल कर न जाने कितनी जिन्दगिया बचा रहे हैं सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं केरल से करनाटक तक कैसी सैलाप का कहर जेल कर हमारी सेना, डौ सेना और NDRS के जवान लोगों के जिन्दगिया बचा रहे हैं भारत में तबाही मचाने से मन नहीं भरा, तो दक्षिन में अपना रोधरूप दिखाने पहुँच कई बार आलम ये है कि केरल से करनाटक तक भयंकर बार से त्राहिमाम त्राहिमाम मुरहा दोनों राज्यों में अब तक करीब 130 से जादा लोगों की जान जा जुबी कहते हैं कि जल ही जीवन है, लेकिन जब यही जल रोधरूप ले लेता है, तो काल बन जाता है फिर जिन्दगी बचाने के लिए इंसान को जमीन आस्माने कर देना पड़ता है करनाटक के बेलगाम में कृष्णा नदी ने आसपास के इलाकों को निगलना शुरू किया तो अफ्रा तफ्री मच गई सेना, नेवी और इंडियारिफ की टीमों ने पानी में फसे बरिवारों को बाहर निकालने का जिम्मा उठाया ये तस्वीर उसी रेस्क्यू मिशन की है बार से बचाए गए एक मासूम ने जब बचाव टीम का हाथ लाकर शुक्रिया अदा किया तो परिशानी और तनाव के इस माहौल में भी हर चेहरे पर मुस्कुराहट तैर गई बाल में फसे कई बुजूर्ग ऐसे भी थे जो चलने फिरने में असमर्थ थे बचाव टीम के सदस्यों ने इने गोद में उठाकर बोट पर बिठाया और सुरक्षत स्थानों तक पहुँचाया थाहकार के इस हालात में सेना और NDRF की रेस्क्यूटी में किसी देवदूद की तरह प्रकट पुरेगी करनाटक के कोपल जिले में कई विदेशी सहलानी भी बार के बीच होस गए इन विदेशी मेहमानों पर कोई आच ना आए इसके लिए NDRF ने मोर्चा सफार लिया जर्मनी, फ्रांस, अमार्का, पोलिंड से आए इन सहलानीों को NDRF की टीम ने नाव से सुरक्षत स्थान पर पहुँचाया करनाटक की तरह केरल में भी जिन्दगी बचाग दलों के हाथों में है ये तस्वीरे केरल के पलककर की है, उफंती नदी के दोनों किनारों पर पेड़ों में रस्सी बांदी गई है और इसी रस्सी के सारे एक महिला को खीच कर उस पार से इस पार लाया जा रहा है तूफानी बारिश में नदी के किनारे एक परिवार अपने घर में फस गया थाश परिवार में एक गरपती महिला भी थी तेज धार में तैर कर निकलना मुम्किन नहीं था और दूर दराज के सिलाके में इंडियारेफ की रिस्क्यू बोट अभी तक नहीं पहुंच पाई थी पानी का स्तर पलपल बढ़ रहा था फिर भी बचाव टीम ने रिस्क्यू की ये तरकीब अपना कर परिवार की जान बचाई पलकर से कम बढ़ी आफ़त वाइनाट में ही बरसी पहले तो तूफानी बारिश ने आफ़त मचाई ही थी लेकिन इसके बाद हुआ लैंड्सलाइड मानो कयामत का पैगाम ही लेकर आ गया गाओं के गाओं मलबे में तबदील हो गये कई लाशे निकल चुकी है लेकिन बचाव टीमने हिम्मत नहीं हारी है मलबे के पहार के बीच सिंदगी की तलाश लगातार जारी है आज तक बेरो केरल और करनाटक से अब थोड़ा ओपर उपते हैं और आते हैं महराश्ट्रो में महराश्री की त्रासदी ये है कि वो प्रचंड सूखा पहले जेलता है और उसके बाद बाढ़ इस वक्त बाढ़ की ऐसी मार पड़ी है कि कोलहापुर से लेकर सांगले तक लोगों को बचाने के लिए हमारी वीर जावाजों ने अपनी पूरी ताका जोंक रखी है बचा अबदल में शामल किसी जवान के लिए इस से बढ़कर क्या सम्मान होगा कि एक मासूम बच्ची उसको एहसान भरी सलामी दे अब आदा चगाव करते हों देवदूत इसे ही तो कहते हैं एक मासूम सी बच्ची की नज़रों से पूछे तो वो यही कहे कि कि नहीं देखा है देवदूत तो इनको देखे और फिर आसमान से उतरते फरिष्टों को सेल्यूट मारती है माराश्ट्र के सांगली में जब बाड में जिन्दगी पहने लगी तो सारी आशाएं अबिलाशाएं इन जवानों पराटी की इन्होंने जान पर खेल कर लोगों को बचाया तो जजबातों की बाड ऐसे उंटी रक्षा बंधन का पवित्र त्योहार चंद लम्हों पर खड़ा है इन जाबाजों को भाई बहन के पावन पर्व से पहले सांगली में महिलाओं ने राखी बांधी जिन्होंने सांगली में बाड में फसे लोगों की जान बचाई अब आप कोलापूर की इन हाहाकारी तस्वीरों को देखिए यहाँ घर डूप गए है सडके पानी में समा गई है लोगों की जान बचाने के लिए युद्ध स्तर पर रेस्क्यू आपरेशन चलाया गया साथ दिन तक कोलापूर को कुद्रत ने बंधक बनाया साथ दिन तक पूरे देश ने कोलापूर का ये हाल देखा एक वक्त को तो लगने लगा कि खुद्रत कोलहापुर का नामों निशान ही मिटा दे ना कोलहापुर से बाहर जाने का रास्ता ना अंदर आने का यहां खाना, पानी, दवाईया, पेट्रोल सब खत्म होने लगा तब सेना, नेवी एंडियारेफ के जवान पानी में उतरकार लोगों की जान बचाने पहुँचे नाव लेकर हजारों लोगों को सुरक्षित जगहों पर पहुँचाया गया इतनी बरसाथ हुई कि एक मंजल तक पानी भर गया उतरत केस कहर के बीच साथ दिनों बाद कोलापुर को राहत की किष्ट मिली है कोलापुर से गुजरने वाला ये नाशनल हाईवे 4 है जहां साथ दिन बाद जब पंच गंगा नदी का पानी कुछ कम हुआ तो हाईवे को खोला गया ये हाईवे पुणे और बेंगलूरू को जोड़ता है कोलापुर शहर के लिए आखिरकार साथ दिनों बाद खुश खबरी कुछ नजर आ रही है क्योंकि ये जो नाशनल हाईवे 4 है जो पुणे और बेंगलूरू को जोड़ता है पिसले साथ दिनों से जलमंग था यहां इतना जादा पानी भरा था कि ये गाड़ियों की आवजाई पूरी तरीके से बंद थी आप देखें जिस सड़क का जो दूसरा हिस्सा है वो अभी भी बंद है सिर्फ एक ही तरफ से गाड़िया छोड़ी जा रही है अगर उस तरफ कोलापूर शहर से जो गाड़िया आती है वो अगर उन्हें निकालना होता है तो इस सड़क से इस तरफ की आवजाई को बंद कर दी जाती है और उधर से गाड़िया निकाल जाती है तो इस तरीके से इस वक्त जो बेहर जरूरी चीज़े हैं इसे की गैस हो, पेट्रोल हो, खाने का सामान हो, इन सारी चीजों को पहले प्रायरिटी देकर कोलापुर शहर की तरफ रवाना किया जा रहा है। राजिस्थान तक कभी कभी लगता है कि बार का कहर खत्म हो रहा है। फिर अचानक से ही उसका विक्राल रूप सामने आ जाता है। गुजरात में कई जगों पर लोग बार में फस गए, बचने का रास्ता नहीं दिख रहा था। तब आसमान से फरश्टे आए और हेलिकॉप् हेलिकॉप्टर नई उम्मीद जगाते हैं। इन हेलिकॉप्टर्स की ओर भागते दोरते आ रहे कुछ लोग, ये वो लोग हैं जो भुच में पानी के बीचों बीच फस गए। तस्वीरे देखकर अंदाजा लगाए कि एक ऐसी जगा है जहां फसने के बाद लोगों ने ज स्क्यू किया गया। कि दो दिन से यहीं फसे हुए है। कुछाद के जामनगर में ये देवदूद तो सीधे आसमान से ही आए। बाद से पूरी तरह घिरे एक मकान में 14 लोग फसे हुए थे। बोट के जरीए इस मकान तक पहुँचना नामुम्किन था। सभी लोग घर की चतों पर खड़े होकर मदद का इंतजार कर रहे थे। आखिरकार सेना के हलिकॉप्टर पहुँचा और सभी 14 लोगों को एक एक गर रस्यों के सारे छट से ही हलिकॉप्टर में खींच लिया गया। अब राजस्थान की बढ़वानी की इन तस्वीरों को देखिए जहां मुसलाधार मुसीबत बर्सी है। नदी किनारों को तोड़कर बै रही है। हालात कितने खराब हैं उसकी गवाही ये तस्वीरें दे रही है। यहां सुरक्षित जगहों पर पहुँचने के लिए लोग रसी के सारे ऐसे इस पार से उस पार जाते हैं। क्या बच्चे, क्या बुजर्ग, क्या पुरुश, क्या महिलाएं। अगर इस पार से उस पार जाना है तो यही जतन है। बढ़वानी के बाद यह भयानक तस्वीरें राजस्थान के बारां की है। इस जरने का नाम है भड़का, यह एक पिक्निक स्पोट है। इसी पिक्निक स्पोट पर एक परिवार मस्ती करने पहुँचा था। इसी परिवार से 16 साल के एक लड़का यहां जरने के पास सोशल साइट के लिए वीडियो बना रहा था। अचानक उसका पैर फिसला और वो जलधारा में बह गया। थोड़ी दूर बहने के बाद वो इस चटान में अटक गया। काफी मशक्कत के बाद इस चटान से उसे निकाला जा सका। गनीमत रही कि बच्चे की जान बच गई। राजस्तान के कुछ अलाकों में हो रही जोड़दार बरसात ने यहां के लोगों की जिन्दगी के रफ कुं करता चला गया वहां भी लेकर चलेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद आदेखते रही आज तक। जहां प्रचंड जलधार में ये दो मकान तिनके की तरह बह गए और वक्त लगा महज तीन सेकेंड। पुद्रत के सामने इनसान की एक नहीं चली। पानी ने घरों की नीव खोकली कर दी। लेरों से लड़ते मकान लडखडा गए और लडखडा कर पानी में बह गए। गनीमत ये रही कि मकान में कोई मौजूद नहीं था। खत्रा पहले ही भाप लिया गया था। चमोली में अलगनंदा नदी उफान पर भारी बारिश रे नदी जमीन को काटती जा रही है। अगर बारिश नहीं रुकी तो नोकसान इससे भी बड़ा हो सकता है। आज तक वे रूप। ये जल्दूत भगबान का ही रूप हैं जिनको हर कोई कह रहा है शुक्रिया। हमारी इस पेशकर्ष में बसता ही देश और दुनिया के हर बड़ी खबर के लिए आप देखते रहिए आज तक। हमारी इस पेशकर्ष में बस्ता है। हमारी इस पेशकर्ष में बस्ता है।